आप सभी को सबसे पहले नमः शिवाय और नमस्कार। आज का टॉपिक, जैसा आपने कैप्शन पढ़ा होगा कि आज का कैप्शन प्रधानमंत्री NARENDRA MODI जी के बारे में है, उनके आने वाले भविष्य में क्या घटना घटित हो सकती है और वो क्या हमेशा के लिए अपराजित रहेंगे, इस चीज़ पे एक संदर्भ प्रकाश डालूंगा मैं। जो नए लोग हैं उनसे मेरी एक रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाले जो भी वीडियोस हों आपको नोटिफिकेशंस आएँ और बहुत सारी चीज़ें आपको जानने मिलेंगी भौतिक जीवन में और आध्यात्मिक जीवन की उन्नति के लिए, ठीक है। और जिनको डोनेशन करना हो, ये मैंडेटरी नहीं है, प्लीज़ अब ध्यान रखें। यदि आप सच में DONATE करना चाहते हैं, जैसे मैंने पहले वीडियो में बताया था, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में GOOGLE PAY, PAYTM number mention रहेगा और जो फॉरेन है, जो फॉरेनर्स हैं उनके लिए PayPal का अकाउंट मेंशन है। आपकी मर्जी है, यदि करना चाहें तो, ठीक है। चलिए ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा, अब मेन टॉपिक एजेंडे पे आते हैं। प्रधानमंत्री माननीय NARENDRA MODI जी का भविष्य क्या कहता है। सबसे पहले मैं आपको एक छोटा सा एक स्टोरी बताऊंगा। उस स्टोरी से मैं माननीय MODI जी के बारे में लिंक करूंगा आपको, ठीक है। ज़्यादा घुमाऊंगा नहीं आपको ग्रहों के चक्कर में हमेशा। जो उनकी मुझे एनर्जी फील हुई है उस चीज़ को देखते हुए मैं बताऊंगा। तो वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, लेकिन ज़रूर से अंत तक देखें, विनती है आपसे। और अच्छा लगे तो शेयर करें। आपने क्रिकेट मैच देखा होगा। क्रिकेट मैच में क्या होता है, जब बैट्समैन बैटिंग करता है तो मान लो उसको एम्पायर ने, मेन एम्पायर ने आउट दे दिया, ठीक है, ग्राउंड में उसको आउट दे दिया गया। लेकिन बैट्समैन ज़रूरी नहीं है कि आउट, आउट है कि नहीं है, वो उसके पास एक ऑप्शन होता है रिव्यू का, थर्ड एम्पायर इसको बोलते हैं। अब थर्ड एम्पायर डिसाइड करता है कि उसको आउट देना है या नहीं देना है। थर्ड एम्पायर यदि उसका लक अच्छा रहा, सच में उसके फेवर में सब कुछ है, तो वहाँ पे not out मिलेगा, क्योंकि उसने डिसीज़न ले लिया राइट टाइम पे, ठीक है। थर्ड एम्पायर मतलब अचानक सब कुछ गिरते गिरते बच गए, सबको लग रहा है एनवायरनमेंट में कि वो बैट्समैन तो आउट हो गया, लेकिन क्या हो गया, not out, मतलब सेकेंड चांस देना। जैसे रामायण में क्या था कि एक समय लगा कि भगवान राम और भगवान लक्ष्मण जब घायल हो गए थे युद्ध में, तो उस समय हनुमान जी अचानक आए और पूरा गेम पलट दिए। इसका मतलब हनुमान जी जो हैं क्या मंगल के प्रतीक हैं। माननीय नरेंद्र, माननीय NARENDRA MODI जी का जो मंगल है वो पूर्णतः से एक मंगल प्रधान व्यक्ति हैं। हमेशा एक सोच लीजिए उनके पास एक कृपा है कि थर्ड एम्पायर के रूप में कि ऐसा लगेगा कि आउट होने वाले हैं, लेकिन वहीं पे not out हो जाएंगे और ऐसा बाउंस बैक करेंगे कि जो काबिल तारीफ़ होती है।
पूर्णता से मंगल प्रधान व्यक्ति और शनि के गुण को समाये हुए हैं। सबसे बड़ी चीज़ है शनि का गुण उनमें समाहित है। मंगल जहाँ शक्ति का प्रतीक है, वहीं शनि संयम का प्रतीक है। यदि संयम नहीं होगा तो एनर्जी कहीं पे भी जा सकती है और लाइफ को एक गलत दिशा दे सकती है। उन, उनकी एनर्जी मंगल और शनि दोनों पूर्णता से संयम में है, इसलिए पूर्णता से अभी तक टिके हुए हैं वो, और इसलिए हारते नहीं हैं और वो आगे हारेंगे भी नहीं। 2024 का भी जो इलेक्शन होगा वो फिर से प्रधानमंत्री के रूप में बन के आएंगे। और मैंने एक चीज़ बोला है कि शनि भी उनका बहुत अच्छा है और शनि में एक खासियत है, जैसे जैसे उम्र बढ़ता है वैसे वैसे पॉपुलैरिटी बढ़ती है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, जैसे जैसे एज बढ़ेगा पॉपुलैरिटी बढ़ेगी। 2024 के इलेक्शन में क्या होगा, यदि उनकी सीट मान लीजिए 200 थी या 300 जो भी थी, अब सीट बढ़ के ऊपर ही जाएगी, सीट घटेगी नहीं। मतलब जो जब 2024 के इलेक्शन होगी उस समय इनको सीट और ज़्यादा मिलेगी और बम्पर सीट से जीतने वाले हैं ये, क्योंकि शनि उस चीज़ को प्रमोट करेगा। एज बढ़ेगा, पॉपुलैरिटी इनकी और बढ़ती जाएगी, अभी इनकी पॉपुलैरिटी और बढ़ेगी। और मंगल, जैसे मैंने बताया कि हनुमान जी क्या होते हैं, आउट होने देते ही नहीं है, मैच में आउट होने देंगे नहीं आपको, आपको हमेशा मैच में बरकरार रखेंगे। चोट लगेगा, कुछ लगेगा लगेगा ख़त्म है, लेकिन आउट होने देंगे नहीं, आपको not out ही रखेंगे हमेशा। इन दोनों का, ये दोनों शक्ति का इनमें पूर्णतः से समागम है, ठीक है, कि ये अपराजित होने वाले हैं। सबसे पहले चीज़ 2024 के इलेक्शन में और बम्पर वोट से आएंगे क्योंकि शनि है, जैसे जैसे बढ़ेगा वो। और जब तक ये नहीं चाहेंगे तब तक इनको कोई हरा नहीं सकता है। सबसे गोपनीय गहनी बात यह 2024 के बाद भी, लेकिन 2024 से 29 के अंतराल में ये पूरा कार्यकाल नहीं करेंगे अपना। ये 2024 के अंतराल तक ये जीतेंगे, फिर से आएंगे, उसके बीच में ये अपने मन से ये संन्यास लेंगे, कोई भी इनको हरा नहीं सकता। जो भी होगा ये अपने मन से करेंगे। एक जो सबसे इम्पोर्टेंट टाइम है इनके लिए, इनके जीवन का सबसे टफ टाइम जो आने वाला है वो इस 16 सितंबर 2020 से लेके 29 दिसंबर 2021 तक इनके लाइफ का सबसे इम्पॉर्टेंट टेस्टिंग टाइम और टफ टाइम है। बस इसको भी ये निकाल लेंगे, बट लेकिन ये इनके लिए एक बहुत टफ टाइम होगा 16 सितंबर 2020 से लेके 29 सितंबर 2021 तक, क्योंकि पूर्णता से ये मंगल और शनि प्रधान व्यक्ति को अपनी एनर्जी को समाये हुए हैं। टफ टाइम है इनके लाइफ का ये, और ये टाइम भारत के लिए भी टफ रहेगा।
एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात और एक बहुत ही गहरी तथ्य बताऊंगा मैं आपको। आप सुन रहे होंगे इंडिया चाइना का क्लैश जो भी बॉर्डर पे है, ठीक है। देखिए, जो देश का प्रधान व्यक्ति होता है ना, वो सबसे बड़ा रोल प्ले करता है किसी भी भूमिका को, युद्ध को जिताने में, क्योंकि उसकी एनर्जी जो है वो पूरे भारत को भी कहीं ना कहीं रिप्रेजेंट करते रहती है। यदि वो बहुत स्ट्रांग है, यदि राजा बहुत स्ट्रांग है, तो प्रजा भी कहीं ना कहीं सही रहेगा। अब ये जो युद्ध है, एक भारत चाइना के बीच में क्लैश तो चल रहा है, लेकिन वो इनडायरेक्टली माननीय NARENDRAMODI जी और जिनपिंग के बीच में भी हो रहा है। और यदि माननीय NARENDRAMODI जी की एनर्जी उतनी स्ट्रांग है तो कहीं ना कहीं उस बैटल में जो जीत का पल्ला भारी है, हंड्रेड में ninety nine point nine nine percent NARENDRA MODI ji की तरफ ही है, तो भारत की जीत भी सुनिश्चित है। एक मैं बस सजेशन दे नहीं सकता हूँ, लेकिन मेरे मानना, यदि मेरा मानना है तो माँ बगलामुखी का आराधना या पूजा इनके लिए बहुत शुभदायी और फलदायी है। इनको ज़रूर से करना चाहिए डेली बेसिस पे, बहुत अच्छा रहेगा। इन्हीं सब बातों से मैं इस वीडियो को विराम देता हूँ। आपने अपना समय निकाला इसको सुनने के लिए, आपको बहुत बहुत thanks. सभी को अपना ध्यान रखें, स्वस्थ रहें, साधना में संलग्न रहें। Keep yourself and keep your जोश वेरी हाई। नमः शिवाय एंड टेक केयर।